बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड, अब जो है वो हम डिस्कस करेंगे classification of plants on basis of light requirement, कि प्लांट को हम कितनी कैटेगरीज के अंदर जो है वो डिवाइड कर सकते हैं on the basis of their light requirement. कि दो मेजर कैटेगरीज हैं, Heliophytes एंड sciophytes. वो पौधे जो कि पसंद करते हैं कि फुल शाइनिंग लाइट के अंदर जो है वो डायरेक्ट सन लाइट के अंदर जो है वो बेस्ट ग्रो करें, वो पौधे जो हैं वो क्या कहलाते हैं, Heliophytes कहलाते हैं। जो कि फुल सन लाइट के अंदर, शाइनिंग लाइट के अंदर जो है वो बेस्ट ग्रो करते हैं, वो कहलाते हैं Heliophytes. इनके कुछ करैक्टर हैं, इनका स्टेम जो है वो थिक होता है, वुडी होता है, इसके नोड्स जो हैं, इंटर नोड जो हैं वो शॉर्ट होते हैं, इनमें नोड जो हैं वो ज़्यादा पाए जाते हैं, ब्रांचिंग ये ज़्यादा करते हैं, इनकी रूट्स जो है वो वेल डेवलप होती हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर जो वेपोरेट होगा पर डायरेक्ट सनलाइट में उसको कंपेंसेट कर सकें। इनके लीव्स जो हैं इनके ऊपर क्यूटिकल मोटी होती है, तो थिक लेदरी लीफ होते हैं इनके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पानी को जो है ये बचा सके, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट में ज़्यादा वाटर की वेपोरेशन हो सकती है। पैलिसेड जो है, ये जो लीफ की जब हम अनाटमी देखते हैं तो इसके एपिडर्मिस के बिल्कुल नीचे जो है वो उंगली नुमा सेल जो हैं उनकी एक लेयर होती है, इनमें ज़्यादा लेयर जो है वो थिक लेयर होती है पैलिसेड की, वेल डेवलप होती है। ये जो है वो बहुत ज़्यादा हाई लाइट से प्लांट के लीफ को प्रोटेक्ट करके रखती है, इनमें वेस्कुलर बंडल्स वगैरह हाईली डेवलप हैं। इन्हीं के बिल्कुल कुछ उल्ट खसूसियात sciophytes की हैं। शियोफाइट ऐसे प्लांट होते हैं जो कि लो लाइट इंटेंसिटी में, शेड में कह लें, ज़्यादा बेस्ट तरीके से जो है वो ग्रो कर सकते हैं। इनमें मेन स्टेम जो है वो ज़्यादा ग्रो करता है, ब्रांचेज़ इनकी जो है वो कम होती हैं और मेन स्टेम जो है वो ज़्यादा लॉन्ग होता है। क्यूटिकल इनकी थिन होती है क्योंकि ये शेड में है, इनको डायरेक्ट सनलाइट से जो ज़्यादा वाटर वेपोरेट हो पाता है उसका जो है इसको इनको इतना मसला नहीं होता, तो इसकी क्यूटिकल जो है वो क्या है, थिन है। इसी तरह पैलिसेड जो है इसकी फ्यू लेयर होती है, मतलब एक आध लेयर होती है पैलिसेड टिश्यू की, क्योंकि ये डायरेक्ट इनको लाइट जो है वो ऑलरेडी जो है वो लो क्वांटिटी में मिल रही है, तो अपने लीफ की प्रोटेक्शन लाइट से इतनी ज़्यादा इनको नीडेड नहीं है। इसके बाद इनकी दो आगे अदर कैटेगरीज आ जाती हैं, facultative sciophytes and facultative heliophytes. Facultative sciophytes हम ऐसे प्लांट्स को कहते हैं जो कि एज ए हेलियोफाइट ग्रो करते हैं, मतलब वो बेस्ट ग्रो करते हैं सनलाइट में, लेकिन वो सर्वाइव कर सकते हैं इन शेड। पसंद वो किसको करते हैं, सनलाइट को, लेकिन वो शेड में भी ग्रो कर जाते हैं। ऐसे प्लांट जो है वो कहलाते हैं फैकल्टेटिव sciophytes, झूठे sciophytes. facultative heliophytes वो हैं जो कि बेस्ट ग्रो करते हैं शेड में, लेकिन वो फिर डायरेक्ट सनलाइट में भी ग्रो कर सकते हैं। ऐसे प्लांट्स जो हैं वो क्या कहलाएंगे, facultative heliophytes. ये हमने प्लांट की कैटेगरीज देखी on the basis of requirement for light. Next lecture में जो है वो हम एक्चुअली इकोफिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज जो हैं वो प्लांट्स के वो देखेंगे।